हेलो बच्चों, आज हम लोग सीखने वाले हैं कि वेक्टर का इस्तेमाल कैसे करते हैं जब क्वेश्चन हमारे पास relative motion का हो। एक्चुअली जब relative motion की बात आती है तो बच्चे डर सा जाते हैं, उनको लगता है कि बड़ा मुश्किल है, कैसे सॉल्व करेंगे। लेकिन हाँ, कॉन्सेप्ट अगर नहीं हो तो मुश्किल तो होगा ही, लेकिन अगर आप वहाँ वेक्टर्स का इस्तेमाल कर लेते हैं तो आपको ये क्वेश्चन जो होंगे जेईई एडवांस के भी आपको बहुत ही ईजी लगेंगे। और हमारे को हर एक टॉपिक में ये बहुत सारे जगहों पे वेक्टर्स का इस्तेमाल होने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं relative motion से। तो आपको सब कुछ मिलेगा यहाँ, एक एक करके सारे वीडियोस आपको मिलेंगे, जो भी कॉन्सेप्ट्स डीप कॉन्सेप्ट्स वाले हैं और जो भी हमारा सिलेबस कवर होता है आईआईटी जेईई के लिए और नीट के लिए, पूरा का पूरा फिजिक्स आपको मिलेगा। सो बने रहिए, देखते रहिए और समझते रहिए कि how to solve relative motion by using vectors. हमारे पास सपोज ये कार ए है गोइंग टुवर्ड्स राइट और ये कार बी है गोइंग टुवर्ड्स राइट, दोनों एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं। इसकी वेलोसिटी है VA और इसकी वेलोसिटी है VB। तो अगर मुझे बोला जाए VAB find करो, VAB का मतलब है velocity of A with respect to B, तो VA minus of VB। This is the way to write relative velocity. बिल्कुल बेसिक है ये, बिल्कुल स्क्रैच है। फॉर एग्जाम्पल मान लो आपका फ्रेंड जा रहा होगा किसी कार में 5 मीटर पर सेकेंड से और दूसरा फ्रेंड जा रहा है VB, मान लेते हैं 5 मीटर पर सेकेंड से, सेम स्पीड से दोनों जा रहे हैं अपनी अपनी गाड़ी में पैरेलल ऐसे। तो relative velocity क्या होगा? Velocity of A with respect to B 5 minus 5 0। Relative velocity of A with respect to B, यानी कि विथ रिस्पेक्ट टू बी मतलब हो गया कि हम बी से देख रहे हैं ए को, तो हमें क्या लगेगा, वो तो रेस्ट पे है। आप ये प्रैक्टिस करके देख सकते हो, या कभी आपने ऑब्जर्व किया होगा ट्रेन में जा रहे हो और आपके सामने वाले जो पैरेलल जो ट्रैक है उस पर दूसरी ट्रेन हो, दोनों ट्रेन एक साथ अगर जा रही हो तो आपको क्या लगेगा, सामने वाला जो पैसेंजर है वो रेस्ट पे है, राइट। ये आपने महसूस किया होगा, या नॉर्मल डेज में भी आपने देखा होगा रोड पे दो कार की स्पीड अगर सेम हो जाए तो आपको जो सामने वाला पैरेलल से जो जा रहा है पैसेंजर वो आपको लगेगा कि वो रेस्ट पे है, ठीक है। ये जनरल फेनोमेना है। तो उन्हीं सबों के ऑब्जर्वेशन पे बेस्ड है ये।
Velocity of A with respect to B is equal to 0 if they are having the same speed in the same direction, parallel direction. तो हमने क्या फॉर्मूला इस्तेमाल किया है, VAB is equal to VA vector minus VB vector। यानी कि मैं कह सकता हूं जो वेलोसिटी ऑफ A है विद रिस्पेक्ट टू B जो हम लोग निकालते हैं, उसमें हम लोग जहां से ऑब्जर्व कर रहे हैं उस वेलोसिटी को माइनस कर देते हैं। हम लोग क्या कर रहे हैं, B से ऑब्जर्व कर रहे हैं A को, तभी हमने लिखा है ना velocity of A with respect to B। With respect to B का मतलब B observing point है, वहां से बैठ करके हम लोग A को ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो जहां से आप बैठ के ऑब्जर्व करते हो उसको हमेशा माइनस में डाल देते हैं ताकि हमें एग्जैक्ट वेलोसिटी मिल पाए। इस चीज को आपको समझना है। ये तो हो गया वेक्टर की बात। अब मुझे मैग्नीट्यूड निकालनी होगी तो मैं इसका स्क्वायर करूंगा, यानी कि हम लोगों ने पढ़ा है स्क्वायर ऑफ वेक्टर, उसका इस्तेमाल करने वाले हैं। स्क्वायरिंग बोथ the sides, किसी भी वेक्टर का स्क्वायर करते हैं तो स्केलर हो जाता है, वेक्टर नहीं रहेगा वो। सो VA का स्क्वायर प्लस VB का square plus 2 VA vector dot minus VB vector, ऐसे लिखते हैं हम लोग किसी वेक्टर का स्क्वायर। अब डॉट प्रोडक्ट हमारे को पता है कैसे लिखा जाता है, A vector dot B vector mod of A mod of B into cos theta, ये हमने सीखा हुआ है, तो यहां वही इस्तेमाल कर लेंगे। यहां से स्क्वायर हटा दिया तो पूरे पे रूट आ गया, that means VA square plus VB square, dot product हटेगा 2 mod of VA mod of minus VB cos of theta. अब ये जो थीटा है वो एंगल है बिटवीन VA and minus VB। ठीक है बच्चों, इस चीज को हमें अच्छे से समझना है। मान लेते हैं हमारे पास VA velocity इधर है, VB velocity इधर है। इस केस की बात करें तो हम बोला जाएगा velocity of VA with respect to B, find the velocity of A with respect to B। अब यहां पे क्या है कि VA तो राइट की तरफ है, VA तो राइट की तरफ है, VB left की तरफ है, तो इसकी वेलोसिटी मुझे निगेटिव लेनी पड़ेगी, क्योंकि जब वेक्टर्स की बात करेंगे हम लोग तो डायरेक्शन के अकॉर्डिंग हमारे को साइन भी देना पड़ेगा। So VA velocity minus of minus VB vector, this one. तो यहां क्या मिलेगा मुझे, VA vector plus VB vector.
ये मिल रहा है। अगर फिर से मुझे मैग्नीट्यूड चाहिए तो मुझे स्क्वायर करना पड़ेगा। This is a vector formula, we have to square it to get the magnitude. So we can write VAB is equal to under root VA का स्क्वायर प्लस VB का स्क्वायर प्लस 2, मैग्नीट्यूड लेते हैं यहाँ, मॉड ऑफ VA है, ये mod of VB into cos of, इस केस में देखो अपोजिट है दोनों, अपोजिट का मतलब 180 डिग्री, ठीक है, this is the way to write. तो अगर इस पे हमारे को आई कैप और जे कैप भी डाल सकते हैं अगर टू डायमेंशनल वेलोसिटी है। सपोज ये वेलोसिटी है कुछ 2 मीटर पर सेकेंड, ये दूसरी वेलोसिटी है 5 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, और ये कुछ एंगल है 30 डिग्री मान लेते हैं। तो हम लोग लिखेंगे पूरा x वाला वेलोसिटी एंड पूरा y वाला वेलोसिटी। तो this is your x axis और ये हो जाएगा y axis. तो 5 मीटर पर सेकेंड को 30 डिग्री से बेंड करेंगे तो वेलोसिटी इन x axis में क्या मिलेगा, 2 i cap plus 5 cos 30 i cap, क्योंकि मैंने इसको भी बेंड कर दिया तो दो वेलोसिटी हो गया x axis में, this one, ये 60 डिग्री है, इसको बेंड कर दो ऊपर तो ये क्या होगा 5 cos of 60, यानी कि वेलोसिटी इन y axis जो हो जाएगा वो हो जाएगा 5 cos of 60 j cap. अगर हम टोटल वेलोसिटी की बात करें तो क्या होगा, total velocity vx vector plus vy vector. तो x वाला वेलोसिटी ये पूरा है तो i cap तो यहाँ कॉमन है, 2 plus 5 √3 by 2 plus 5 by 2 j cap. ये हो गया total velocity of the particle in xy plane, ठीक है बच्चों। तो अगर हम लोग इस वेलोसिटी को नाम दे देते हैं a और इस वेलोसिटी को नाम दे देते हैं b, हमारे को बोला जाएगा find the velocity of A with respect to B। तो क्या लिखेंगे, VA vector minus of VB vector, ये लिखेंगे हम लोग, माइनस VB vector. अब डायग्राम में भी हम लोगों को माइनस VB vector दिखाना पड़ेगा।
यानी कि VB को माइनस कर देंगे तो VB इधर आ जाएगा ना, माइनस VB this one. तो हमें क्या करना है, find the velocity of A with respect to B, यानी कि जब B के रिस्पेक्ट में देखेंगे तो A मुझे कैसा दिखेगा, इन दोनों के बीच में जाता हुआ दिखेगा, right. This is actual visualization. अब मैं यहां पर दोनों का स्क्वायर कर देता हूं, तो VAB मुझे क्या मिलेगा, अंडर रूट VA का स्क्वायर प्लस VB का स्क्वायर प्लस 2 VA VB cos। अब VA और माइनस VB के बीच में एंगल कितना है, ये वाला एंगल है पूरा, यानी कि अगर मैं आगे इसको बढ़ा दूं डॉट डॉट तो ये तो 90 है और ये 30 है, ये 30 हुआ ना, वर्टिकली अपोजिट एंगल, तो ये हो जाएगा 60। तो 60 प्लस 90 150 डिग्री मुझे लेना पड़ेगा, this one. तो ये आएगा velocity of A with respect to B, this is magnitude. तो हम लोगों ने VA और माइनस VB के लिए काम किया है, तो ये जो दो वेक्टर हैं VAB जो हम लोगों ने निकाला वो ऐसा कुछ जाएगा, VAB velocity of A with respect to B। तो B को क्या लगेगा कि A तो इधर जा रहा है। This happens when we talk about relative velocity. तो VAB मुझे ये मिल गया। अब मैं यहां से कैलकुलेट कर पाऊंगा, VA की जगह लिखूंगा 2, VB की जगह लिखूंगा 5, and we can do the calculation. देखते हैं कितना आता है। VA है 5 का स्क्वायर, VB है 2 का square, 5 2 cos 180, cos 90 plus theta होता है ना, cos 180 cos 150 क्या मतलब हुआ 90 प्लस ऑफ 60, ये हो जाएगा माइनस ऑफ साइन 60। ट्रिग्नोमेट्री थोड़ी सी आपको आनी चाहिए, माइनस √3/2। तो मैं लिखूंगा यहां पर माइनस √3/2। ठीक है बच्चों, खैर मुझे कैलकुलेशन पे ज्यादा नहीं जाना है, और ये आप जानते हैं कैसे सॉल्व करना होता है। आपको इस कॉन्सेप्ट को समझना है तो आप बने रहो। अभी मैं दूसरा एग्जाम्पल ले रहा हूं, तब तक इसको नोट करो आप।
Another example of relative velocity जो हम बड़े आसानी से सॉल्व करने वाले हैं वेक्टर्स की हेल्प से। ठीक है बच्चों, बने रहो, देखते रहो, हो सकता है आपको ये ज्यादा समझ में आ जाए तो पिछला वाला का डाउट भी इसमें आपका बिल्कुल हट जाए। A bird is flying due east with a velocity of 4 meter per second. The wind starts to blow with velocity of 3 meter per second due north. तो सबसे पहले ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ ही बना लेते हैं ना। This is east, west, north, south. Bird east की तरफ जा रहा है। This is velocity of bird. Wind starts to blow with velocity 3 meter per second due north. ऐसे velocity of wind due north. What is the velocity of bird with respect to the wind? ठीक है, velocity of bird with respect to the wind ऐसे लिखेंगे। That means VB vector minus VW vector. सही बात है। तो हम लोग क्या करेंगे, VB vector plus minus of VW vector, यानी कि वेलोसिटी ऑफ विंड को आप माइनस कर दो, इसको बिल्कुल अपोजिट कर दो, फ्लिप कर दो 180 डिग्री से। This is minus VW। अब हम इसका स्क्वायर कर देंगे और फॉर्मूले का इस्तेमाल करेंगे। VBW is equal to under root आ जाएगा VB square VW square plus 2 VB VW cos of 90 degree, क्योंकि यहाँ तो टोटल 90 डिग्री है। cos 90 होगा 0, ये पूरा वाला पोर्शन हमारा 0 हो जाएगा। This is VBW। तो velocity of bird 4 metre per second है ये। विंड की वेलोसिटी है 3, यानी कि under root of 25, so VBW is equal to 5 metre per second, right. This is velocity of bird with respect to wind. तो ये जो इन दोनों का हमने रिजल्टेंट फाइंड किया वो ऐसा कुछ जाएगा। This is VBW। ठीक है, ये हम एंगल भी निकाल सकते हैं, एंगल मान लेते हैं अल्फा है, तो यहां से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देंगे ऐसे, तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं कि हमारे को बोला गया है फाइंड इट्स डायरेक्शन आल्सो, तो मैंने VB दिखा दिया, यहां से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया इधर, ये एंगल ले लिया अल्फा। इस राइट एंगल ट्रायंगल में मैं लिख सकता हूं tan alpha This is perpendicular, perpendicular and this is base. तो ये पैरेलल वेक्टर तो हमको सेम लेना पड़ता है। तो मैं क्या लूंगा, mod of VB mod of VB, VW upon VB, perpendicular upon base. तो perpendicular vector is just parallel है ना VW के, तो सेम होते हैं पैरेलल वेक्टर्स। तो विंड की वेलोसिटी 3 है, बर्ड की वेलोसिटी 4 है। So alpha is equal to coming out to be tan inverse 3/4 with east, east के साथ वो एंगल है। ठीक है बच्चों, इजी है सॉल्व करना। ये हालांकि इस तरह के क्वेश्चन स्कूल्स में भी आ चुके हैं और आते रहते हैं relative velocity के। तो अगर आप वेक्टर्स की यूज को लेकर के आप सॉल्व करोगे तो आपको काफी इजी होने वाला है। ठीक है बच्चों, प्लीज मेक ए नोट। हेलो बच्चों, relative motion पार्ट 1 में हम लोगों ने किया था रेन और मैन का प्रॉब्लम, या फिर one object on the other object moving. ठीक है, जैसे ट्रायंगुलर वेज का भी एग्जाम्पल था उसमें। आज हम लोग करने वाले हैं river and man problem, man moving और स्विमिंग इन रिवर। देखते हैं कैसे कैसे केसेस मिलते हैं। मान लो ये रिवर है, this is the river flowing with some velocity u, ये ऐसा रिवर फ्लो है। और मान लेते हैं velocity of man with respect to river, v is the velocity of man with respect to river, और ये रिवर फ्लो के साथ सपोज थीटा बनाता है। This u is river flow, u को मैं लिख लेता हूं वेलोसिटी ऑफ रिवर, और v है velocity of man with respect to river. मान लो ऐसे वेलोसिटी होगा मैन का with respect to river flow theta. तो अब इस वेलोसिटी के टू कंपोनेंट तो बना सकते हैं हम लोग, one is horizontal that is v cos theta and one is vertical, this is v sin theta. तो जो टोटल वेलोसिटी हम लोग लिखेंगे वो क्या लिखेंगे, v total u plus v cos of theta, I cap हो गया क्योंकि रिवर वेलोसिटी और v cos theta एक ही डायरेक्शन में है, plus v sin theta into j cap. ये हो गया टोटल वेलोसिटी ऑफ the पूरे सिस्टम की velocity, combined velocity man and river की। अब अगर यहां बात करते हैं कि ये मान लो डिस्टेंस d है, रिवर की विड्थ है d और ए से लेकर के बी तक बिल्कुल स्ट्रेट अगर उसको ट्रैवल करना है तो ये वाली वेलोसिटी रेस्पॉन्सिबल होगी। तो हम लोग लिख सकते हैं speed is equal to distance upon time. इस तरफ जो स्पीड है वो क्या है, v sin theta है, डिस्टेंस d है और टाइम t है। अगर बिल्कुल अपोजिट पॉइंट पे जाना है तो ये क्वेश्चन आ गया। और अगर ये वेलोसिटी यहां ऐसे जा रहा है और यहां कहीं पे लैंड करेगा, so this is called drift. ये ड्रिफ्ट हो गया। तो ड्रिफ्ट कैसे फाइंड करेंगे हम लोग, यानी कि x कैसे फाइंड करेंगे, स्पीड इंटू टाइम। तो ये हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट के लिए तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी रेस्पॉन्सिबल होगा, that means u plus v cos theta, u plus v cos theta speed हो गया, इंटू टाइम ले लेंगे, वो हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट के लिए रेस्पॉन्सिबल हो गया। तो अगर यहाँ पे बात की जाए कि इसे अगर पूरा अपोजिट एंड में जाना है तो ट्रैवल कैसे करना पड़ेगा, कितने एंगल पे उसको स्ट्राइक करना पड़ेगा, क्योंकि अगर वो स्टार्ट ऐसे लेगा तो डेविएट होते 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 यहां लैंड करेगा, लेकिन उसे ए से बी के लिए अगर जाना है तो उसको स्विम कैसे करना पड़ेगा, इस डायरेक्शन में स्विम करना पड़ेगा ताकि रिवर फ्लो उसको यहां बी तक लैंड करा दे। तो उसके लिए कंडीशन ये होनी चाहिए कि हमारे पास सिर्फ वर्टिकल वेलोसिटी होनी चाहिए, हॉरिजॉन्टल वाली वेलोसिटी जीरो होनी चाहिए, तभी कुछ बात बनेगी। तो हम लोग यहाँ पे बहुत सारे केसेस बन सकते हैं, तो सारे डिपेंड करते हैं कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी, टाइम वगैरह पे। यहाँ ये भी पूछ सकता था कि इस टाइम को मिनिमम टाइम निकालिए आप, t is equal to d upon v sin theta. T minimum कब होगा, जब sin theta यहाँ मैक्सिमम होगा, क्योंकि sin theta ही यहाँ वेरिएबल है, d और v तो कांस्टेंट है, sin theta very करता है -1 से 1 के बीच में। तो d minimum का मतलब है sin theta को मैक्सिमम लेना पड़ेगा, यानी कि 1 लेना पड़ेगा, तो आएगा d minimum, यानी कि sin theta 1 लेना पड़ेगा, थीटा 90 डिग्री लेना पड़ेगा, यानी कि उसकी वेलोसिटी बिल्कुल स्ट्रेट होगी तब वो मिनिमम टाइम में पहुंचेगा दूसरी तरफ। तो कंडीशन कुछ भी आ सकता है। और यह भी कंडीशन पूछा जा सकता था कितने एंगल से स्ट्राइक करे, कितने एंगल से स्ट्राइक करे ताकि बिल्कुल ठीक ए से बी पहुंचे, यानी कि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी मेरे को जीरो करनी पड़ेगी। That means u plus v cos theta must be zero to just reach to the opposite point.
ठीक है, तो अगर आपको ये सब चीजें कंडीशंस लगाने आपको अगर आपको आ जाता है तो रिवर और बोट का प्रॉब्लम, रिवर मैन का प्रॉब्लम छूटेगा नहीं आपसे एक भी। ठीक है बच्चों, प्लीज मेक ए नोट। अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं और कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस भी देखेंगे। हेलो बच्चों, ये क्वेश्चन जो रिलेटेड है वो है रिवर और बोट प्रॉब्लम। तो देखते हैं, a man wishes to cross a river in a boat. If he crosses the river in minimum time, he takes 10 minutes with a drift of 120 meter. If he crosses the river taking shortest route, he takes 12.5 minutes. Find the velocity of the boat with respect to water. That we have to find out. वही वाला क्वेश्चन दोबारा करेंगे हम लोग कि this is the velocity of boat with respect to water and this is velocity of water and this angle is theta. और यहां से यहां तक जो डिस्टेंस है वो स्मॉल डी ले लेते हैं। देखो यहाँ दो केस की बात हो रही है, एक तो बोल रहा है कि मिनिमम टाइम he takes इतना, ड्रिफ्ट इतना। If he crosses the river taking shortest route he takes 12.5 minute. Shortest route की बात जब होगी यानी कि वो इधर उसको जाना पड़ेगा तभी वो ए से स्टार्ट होकर बी पे शॉर्टेस्ट रूट में जा पाएगा। दो केसेस हैं, इसमें ड्रिफ्ट नहीं होगा, इसमें ड्रिफ्ट होगा, पार्टिकल यहाँ पे पहुंच रहा है। This is given 120 metre. तो पहले केस वन देखेंगे, बाद में केस टू देखेंगे। केस वन की बात करें तो वेलोसिटी हम लोग क्या लिख सकते हैं, v cos theta plus u I cap। इस v को मैंने बेंड कर दिया तो ये v cos theta हो गया और ये रिवर वेलोसिटी u तो पहले से ही है, तो वो दोनों हो गए एक ही डायरेक्शन में, तो आई कैप लगा दिया मैंने, हॉरिजॉन्टल है। इस v को बेंड करेंगे तो v sin theta हो जाएगा। This is your v sin theta j cap हो गया हमारे पास। टोटल वेलोसिटी की बात हो गई। इसमें बोला गया 10 मिनट लग रहा है इसको क्रॉस करने में, यानी कि मैं लिख सकता हूं मिनिमम टाइम की बात हो रही है, क्रॉस भी करना है। So speed is equal to मैं लिखूंगा डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो यहां से अगर इस मैं वर्टिकल वाला कंपोनेंट लूं तो मेरे को v sin theta लेना पड़ेगा, d by t और t is equal to d by sine theta v। Minimum time मतलब साइन के मैक्सिमम वैल्यू, साइन की maximum value means theta 90 degree हो जाएगा। So t minimum is given 10 distance by v, तो यहां से आ जाएगा d is equal to 10 v। ठीक है बच्चों, 10 यहाँ मिनट है, इसको हम लोग सेकेंड में कर सकते हैं इंटू 60, तो d हो जाएगा मेरे पास 600 v। Simple सी बात है। अब ड्रिफ्ट की बात करेंगे। ड्रिफ्ट बोल रहा है कि 120 मीटर है, तो v plus u cos of theta, this is velocity into time and this is a drift 120। लेकिन जब हम लोग टाइम की बात कर रहे हैं तो मिनिमम टाइम हमारे को तो गिवन है ना क्रॉस करने के लिए 10 मिनट, तो उसके लिए तो हम लोगों ने थीटा लिया हुआ है 90 डिग्री, तो कॉस 90 मुझे यहाँ लेना पड़ेगा। तो मुझे क्या मिलेगा, u into time 10 minute into 60 seconds is equal to 120। तो मुझे u मिल जाएगा 1/5 मीटर पर सेकेंड। यहां से मुझे रिवर वेलोसिटी मिल गया। यहाँ मुझे d और v अभी भी नहीं पता है बच्चों। केस 2 में आते हैं, ये कुछ एंगल अल्फा से इसको जाना पड़ेगा ऐसे, so that he can reach with the river velocity। ये रिवर वेलोसिटी है, राइट। ऐसे जाएगा तो और आगे निकलेगा, लेकिन यहाँ पे बात हो रही है शॉर्टेस्ट रूट, 12.5 मिनट लग रहा है टाइम ए से बी तक जाने में, तो ऑब्वियसली उसको ऐसे जाना पड़ेगा। So we can say this is the river velocity, this is the velocity of man और boat with respect to river, and this velocity is velocity of river, this is alpha, और ये जो डिस्टेंस है वो d है। तो बड़ा ही सिंपल इक्वेशन आने वाला है, देखते हैं। This is u और this is v, तो ये राइट एंगल ट्रायंगल बन गया ना, this one, this is right angle triangle. तो हम लोग यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, v cos alpha, v cos alpha speed into time is equal to distance। ये डिस्टेंस d है ना, यहां से यहां तक। अल्फा मुझे नहीं पता, v मुझे नहीं पता। अब मुझे ये देखना है यहाँ पे जो टाइम है वो गिवन है 12.5 minute, cos alpha 12.5 minute into 60 कर देंगे, और d मेरे पास है 600 v, 600 v, तो v और v तो हमारे पास कट जाएगा, तो मुझे मिल जाएगा cos alpha, ये भी कट जाएगा 10, so this is your 10 upon 12.5, right. तो ये हमारे पास cos alpha की वैल्यू है।
इसको हम और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। 100 upon 125, 25 5 4 5 5 5। So cos alpha होता है 4/5 आ गया। ठीक है, ठीक है बच्चों, तो अभी हमारे को कॉस अल्फा पता है तो मैं tan alpha निकाल सकता हूं। कॉस अल्फा है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, तो यहां से बेस कितना आएगा, बेस आएगा hypotenuse square, perpendicular square and root. So base is coming out to be 3। अब मैं यहाँ tan alpha लगा लूंगा या फिर साइन अल्फा लगा सकता हूँ परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस। यस, अगर मैं साइन अल्फा लगा लूं, इस राइट एंगल ट्रायंगल में साइन अल्फा होगा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। देखो ट्रिग्नोमेट्री का कितना इस्तेमाल है, हाँ आनी चाहिए। साइन अल्फा क्या होगा, perpendicular upon hypotenuse, u by v, u by v sine alpha है हमारे पास। साइन अल्फा मेरे पास हो जाएगा perpendicular, sorry base upon hypotenuse. ये हम लोग परपेंडिकुलर हम लोगों ने 3 निकाला है, तो साइन अल्फा क्या होता है, perpendicular upon hypotenuse, that means 3/5 u by v, और u हम लोगों ने निकाला हुआ है 1/5, तो v आएगा 3। Getting it my point? So we are getting here, यहां से सॉल्व कर लेंगे, u की वैल्यू 1/5, तो v आ जाएगा 1/3 metre per second. V means velocity of the boat with respect to water. ठीक है बच्चों, तो आपको इस कॉन्सेप्ट को समझना है तो इसको स्लोली करो, धीरे धीरे समझो। जो चीजें नहीं पता है वो हम डायग्राम में ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं ताकि वो क्वांटिटी हमें मालूम हो जाए। और कभी कभी पाइथागोरस लगाना पड़ेगा, कभी आपको ट्रिग्नोमेट्री लगाना पड़ेगा, तो मैथ्स का बहुत ही जम के इस्तेमाल होगा। इसलिए मैंने सारे बच्चों को एडवाइस किया हुआ है ट्रिग्नोमेट्री पहले कर लें, ताकि कोई वैल्यूज की बात हो तो आप घबराओ नहीं, आराम से कर पाओ। उसकी हेल्प, मैथमेटिकल टूल्स की हेल्प की बहुत जरूरत है। सो we मुझे मिल गया 1/3 मीटर पर सेकेंड। ठीक है बच्चों, please make a note. Hello बच्चों, दूसरा क्वेश्चन करके देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। डायग्राम गिवन है, डायग्राम को समझने के लिए क्वेश्चन को रीड करना पड़ेगा। A man wants to reach point B on the opposite bank of a river flowing at a speed u as shown. ठीक है, ये रिवर स्पीड है, एक्चुअली ये वेलोसिटी हमारे पास है, ये रिवर वेलोसिटी है। Man wants to reach a point B on the opposite bank of a river flowing at a speed as shown. What minimum speed relative to water should the man have so that he can reach directly to the point B?
इसको पॉइंट बी पहुंचना है, तो कैसे वो स्टार्ट करे, किस डायरेक्शन में स्विम करे कि पॉइंट बी पे पहुंच जाए। तो हम लोग क्या करेंगे कि एक काम करते हैं, प्रॉब्लम को इजी बनाने के लिए सबसे अच्छा तरीका ये भी है कि ये जो यहाँ पहुंचना है इसको, इसी को आप एक्स एक्सिस मान लो, इसी को एक्स एक्सिस मान लेते हैं और इसे वाई एक्सिस मान लेते हैं ऐसा, और मान लेते हैं velocity of man with respect to river is v, which makes an angle theta with this normal direction। ठीक है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, ये u है, ये v है, सारे वेलोसिटी को x और y में कन्वर्ट, x और y के कंपोनेंट्स में ले आते हैं। ये u है, ऐसे जा रहा है ना u, this is river flow। तो हमें चाहिए ये कि ये 45 होगा, ये भी, ये 45 तो ये भी 45, तो इस u के दो कंपोनेंट बनेंगे, अलोंग x along y। तो क्या लिख सकते हैं, velocity of water u cos 45 इधर हो गया, u cos 45 i cap, और ये इधर हो गया तो ये नीचे जा रहा है ना ओरिजिन के नीचे, तो minus u sin 45 j cap। Similarly इस velocity of man with respect to water क्या लिखेंगे, u cos of, इसको x axis तक बेंड करके ले जाना है, कितना से बेंड करेंगे, थीटा प्लस 45, तो u cos theta plus 45 i cap, और इधर बेंड करेंगे तो y की तरफ हो जाएगा, तो plus u sin theta plus 45 degree j cap। यहां तक तो मुझे लगता नहीं कोई भी दिक्कत हो रही होगी आप लोगों को, कंपोनेंट्स लेना हमने काफी अच्छे से सीख लिया है, और जो 12th के ड्रॉप आउट बच्चे हैं उनके लिए तो खैर बताने की जरूरत नहीं है, but still it is very helpful for those जिसने जो relative motion से भागते हैं, भागने का नहीं है, सामना करने का है। तो velocity of man with respect to water is equal to what, velocity of man minus velocity of water. तो हम लोग क्या करेंगे, वेलोसिटी ऑफ मैन फाइंड करनी है हमारे को, ये हो जाएगा VMW plus VW। तो VMW ये है, प्लस VW करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास। तो आई कैप कॉमन ले लेंगे तो cos 45 √2 होता है, plus u cos theta plus 45 degree.
plus j common आ जाएगा, u sin theta plus 45 degree minus u by root 2। ये आ गया हमारा वेलोसिटी ऑफ मैन। तो ये जो वेलोसिटी ऑफ मैन आएगा दैट <coughs> हमको ये फाइंड करनी है। तो हमें बेसिकली ये जब यहां लैंड करेगा, पॉइंट बी की बात होगी, बी तो एक्स एक्सिस है, जब ये मैन पे यहां पहुंचना है तो एक्स एक्सिस वाली वेलोसिटी ही चाहिए, यानी कि वाई कंपोनेंट नहीं चाहिए, जीरो होनी चाहिए। तो वाई कंपोनेंट को मैं जीरो लेने जा रहा हूं। This factor should be zero, that means u sin theta plus 45 minus u by root 2 is equal to 0. Velocity of man, well, ये u नहीं है बेसिकली, ये v है, sorry, this is velocity v of the man, v है और v यहाँ लगा हुआ है हमारे पास v, और ये भी है v, it's my fault this one. तो एक इक्वेशन वहां से मिला है मुझे। Since u is a given quantity, 45 degree is a given quantity, ये क्वेश्चन में ही गिवन था, तो मैं लिख सकता हूं v is equal to u by root 2 sin theta plus 45 degree, this one. ये हमारे पास वेलोसिटी आ गई है। और जब हमें मिनिमम स्पीड की बात होगी तो हम लोग डिनोमिनेटर में जाएंगे, sin theta plus 45 को मैक्सिमम लेंगे, that is 1। तो 1 कब होगा? sin theta plus 45 maximum, और मैक्सिमम कब होगा? जब थीटा प्लस 45 हो जाए 90 degree, that means theta is equal to 45 degree. इस डायरेक्शन तो थीटा भी हमने फाइंड कर लिया। V minimum जो आएगा वो आएगा u by root 2, ठीक है, यानी कि minimum speed relative to water man की इतनी होनी चाहिए और इस डायरेक्शन पे उसको स्टार्ट लेना पड़ेगा, तभी वो पॉइंट बी तक पहुंच पाएगा। ठीक है बच्चों, प्लीज इसको नोट कर लो, और जो भी आपको डाउट लगता है, कुछ डाउट अगर है तो आप मुझे कांटेक्ट करो, मुझे कमेंट बॉक्स में जाओ, मुझे डाउट बताओ, तो मैं आपको सारे के सारे डाउट मैं लेता हूं अपने बच्चों के। ठीक है बच्चों, सो घबराना नहीं है, शर्माना भी नहीं है, बस क्रैक करना है नीट और JEE. Please make a note.
हेलो बच्चों, आज हम लोग सीखेंगे वेलोसिटी ऑफ अप्रोच। ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको समझ जाने से बहुत सारे कॉम्प्लेक्स चीजें भी आसान हो जाती हैं। देखते हैं, सपोज पार्टिकल ए है, इसकी वेलोसिटी VA है, ये पार्टिकल बी है, इसकी वेलोसिटी VB है और इसका डिस्टेंस है x दोनों के बीच में। VA greater than VB, तो मतलब ये इसके पास आता जाएगा, VA is greater है, तो हम लोग लिख सकते हैं वेलोसिटी ऑफ अप्रोच और velocity of A with respect to B, तो क्या हो जाएगा VA minus VB, that means this is equal to minus of dx by dt, क्योंकि ये x तो कम होता जाएगा एज टाइम पासेस, तो हम लोग इसलिए यहाँ पे माइनस साइन लगा दिया हम लोगों ने। हो सकता है इसकी वेलोसिटी VA इस तरफ हो, B इस तरफ हो और ये डिस्टेंस है x। तो इस केस में क्या करेंगे हम लोग, दोनों पास आ रहे हैं, x फिर से कम होगा, तो velocity of approach that means velocity of A plus velocity of B, that means minus of dx by dt, क्योंकि यहां भी तो डिस्टेंस कम ही होगा ना, बढ़ेगा तो नहीं, अप्रोच हो रहा है, पास आ रहे हैं। तो अभी तो हो गई लीनियर, एक लाइन की बात। कभी कभी अलग अलग वेलोसिटीज होंगी, जैसे ए की वेलोसिटीज इधर है VA और इसी लाइन में ये बी की वेलोसिटी है VB, ठीक है। ये एंगल अगर थीटा 1 है, ये एंगल थीटा 2 है, तो इसके भी दो कंपोनेंट बना सकते हैं वेलोसिटी के। This is VA cos theta 2, this is VA sin theta 2। VB इधर हो जाएगा हमारा VB cos theta 1 और ये हो जाएगा हमारा VB sin theta 1। VA cos theta 2, VB sin theta cos theta 1, ये एक लाइन में है। तो वेलोसिटी ऑफ अप्रोच, ये डिस्टेंस हो सकता है x हो, तो मैं क्या लिखूंगा, velocity of approach that is VA minus of VB. That means VA cos of theta 2 minus VB cos of theta 1 is equal to minus of dx by dt. क्योंकि अप्रोच करता जाएगा, पास आता जाएगा तो x कम होएगा ऑब्वियसली। दूसरा केस भी ले सकते हैं कि हमारे पास ये A है, this is VA, इसी लाइन में हमारे पास VB है, पॉइंट B है, this distance is x, this is your theta 1, this is your theta 2। तो फिर से दो कंपोनेंट ड्रॉ कर लेते हैं, this is VA cos theta 1, VA sin theta 1, तो VB sin theta 2 और this is VB cos theta 2, this one. तो ये भी आसपास आ रहे हैं, तो आसपास आएंगे तो क्या होगा, फिर से डिस्टेंस कम होगा। सो VA हम लोग यहाँ लिख सकते हैं VA cos theta 1 plus VB cos theta 2 is equal to minus of dx by dt। ठीक है, तो velocity of approach, अब ये पैरेलल वेलोसिटीज हो जाएंगी तो ये तो पैरेलल ही रहेंगे, मीट नहीं कर सकते। ये वाला component of velocity responsible so that the two particles can meet, can strike. ठीक है बच्चों, इसको नोट कर लो, क्वेश्चंस कर लेते हैं इसके ऊपर। हाँ बच्चों, velocity of approach पे एक क्वेश्चन करके देखते हैं। At t is equal to 0, two particles A and B start moving with same speed along the sides of an equilateral triangle as shown. Find the velocity of approach of A with respect to B at time t is equal to 0. T is equal to 0 पे ये सिचुएशन गिवन है और यही तो मांग रहा है कि ये relative velocity of approach बताइए। इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये 60 डिग्री होगा, तो एक वेलोसिटी ऐसा है और इसी लाइन में दूसरी वेलोसिटी ऐसा है। हमारे को अगर velocity of approach चाहिए तो हमें एक लाइन में ही सारी वेलोसिटी को बेंड करके लाना पड़ेगा। This is what 1 metre per second है वेलोसिटी ऑफ ए, और वेलोसिटी ऑफ बी भी 1 मीटर पर सेकेंड है। तो इसको मैं 60 डिग्री से बेंड करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, v cos of 60। अब जब दोनों पार्टिकल एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं तो हमारे पास relative velocity क्या होता है, velocity of A with respect to B is equal to V A plus of V B, यही तो होता है, प्लस हो जाता है। That means v cos of 60 plus 1 metre per second, v यहाँ भी 1 है, तो cos 60 यानी कि हाफ।
तो half plus 1, this is 3/2 metre per second. Case 1। Case 2 है 5 सेकेंड के बाद। तो 5 सेकेंड के बाद देखते हैं पार्टिकल कहाँ है। 5 सेकेंड के बाद पार्टिकल यहाँ कहीं पे आ जाएगा, इसकी वेलोसिटी कुछ ऐसी होगी। 5 सेकेंड के बाद ये पार्टिकल कुछ ऐसा आ जाएगा। तो स्पीड इंटू टाइम का फॉर्मूला लगाया तो ये 5 मीटर आगे आ चुका है, ये भी 5 मीटर आगे जा चुका है, तो इसकी स्पीड ऐसे कुछ होगी। तो इसके भी दो कंपोनेंट होंगे, इस वेलोसिटी के भी दो कंपोनेंट होंगे। हमारे को टेल मिलाना चाहिए, sorry this is the tail, ऐसा, this is VA and this is VB। तो हमें ध्यान देना पड़ेगा इसके एंगल पे। हम लोग एक लाइन में लानी है वेलोसिटी, तो इसको बेंड करना पड़ेगा, ऑब्वियस सी बात है। तो हमारे को <clears throat> जब हम लोग बेंड करेंगे वेलोसिटी को एक लाइन में लाएंगे तो हमें क्या मिलने वाला है ये देखना है। ये एंगल कितना होगा, जितना ये होगा, 5 मीटर आगे है ना, तो ये भी 5 मीटर है, ये भी 5 मीटर है, ये 60 है, ये भी 60, ये भी 60, ये भी 60। फिर से इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गया हमारा छोटा सा। अब मैं इस VB को बेंड करूंगा इधर, तो इधर हो जाएगा VB cos of 60। इसे भी 60 से बेंड करूंगा तो ये भी आ जाएगा VB cos of 60। एक ही लाइन में, हमें एक ही लाइन वाला ही चाहिए, बाकी कंपोनेंट्स नहीं चाहिए। So velocity of approach of A with respect to B is equal to, मैं लिखूंगा ये A है, sorry, VA cos of 60 minus VB cos of 60। लेकिन यहाँ VA और VB की वैल्यू सेम है, 1, 1 cos of 60 minus 1 cos of 60 that is 0। 0 आ गया। 0 लाने के लिए इतनी मेहनत, कोई बात नहीं, आंसर कुछ भी हो हमारे को तो काम करना है, ठीक है। तो बच्चों आपको जब भी कोई भी डाउट हो आप मुझे बता सकते हैं और आप डिमांड कर सकते हैं कि आपको क्या डाउट पूछना है, right, anything you can ask. बस मजा आना चाहिए, समझ में आनी चाहिए चीजों को। इसको नोट कर लो बच्चों।